सूपर टेक केप टाउन में बढ़े हुए मेंटिनेंस चार्ज के विरूद में हुआ इस्तानिय विधायक के खिलाब पान लोगों ने विरूद पदर्शन किया जन्पद गौतमभुद नजर में सेक्टर चोतर में इस्तित आवास ये कलोनी सूपर टेन केप टाउन में के बंद कुए जब सूपर टेक केप टाउन आवास ये कलोनी के वाजियों अपनी समश्या से अखिल भारतिय धर्म परचारक सम्तिविष्ट विश्वेंदू परसत के अखिल भारतिय परचार पुसार मंतरी अगर वो समश्या का शमादान करेंगे अगर वो समश्या का शमादान करेंगे अगर वो समश्या का शमादान नहीं करते तो नभीन जी के द्वारा कहा गया कि वो अगले एक दिन में समश्या का शमादान कराने में शक्षम है और वो ने कहा कि योगी सरकार में कोई विधाय केट टॉन कालोंि मी लोगों ने हमारा गहराब किया जिसमें लोगों ने हमते सिकाय कि कि कौहतंबुद्ध नगर के इस्थानी विधायक पंकषे सिंगजी जो हैं वो कहीं न कहीं बिल्डर के साथ सनलिप्द हैं सारे मामले में परतु हमने जन्ता से यही अपील करी है कि पंकश सिंग जी बहुत अच्छे व्यक्ति हैं और बहुती प्रित्वास्याली व्यक्ति हैं युवा नेता हैं उत्तर परदेश में दूसरी वार गौतम बुद्ध नगर जनपस से बिधायक बने हैं निश्यत तवर पें पंकश सिंग जी के पास अगर कालोनि वासी अपनी समस्या को ले कर जाएंगे तो वो निश्चित तवर पें उसका निस्तारण करेंगे और हमने जंता से यह भी बोला है कि कोई भी नेता हो, मंत्री हो या विधायगण हो कोई भी व्यक्ति जो है वो बड़ा नहीं है वो सिर्फ और सिर्फ एक जंता का सेवक है जिसका काम जंता की सेवा करना है और पूरी निष्टा के साथ उनको अपनी जिम्मेदारी का निर्वाहन करना है निष्चित तोर पर पंकर सिंग जी भी निर्वाहन करेंगे और हमने इस्तानी जंता से यह भी खाया है कि उनको कोई भी अपॉंट्मेंट लेने की अवशक्ता नहीं है जनपर्दी प्रतिनिदी स्वैम उनके पास चल कर आएंगे उनकी समस्चा को संग्यान में लेंगे और हम विश्वात दलाते हैं सूपर टेक कैप टाउन जो कालावनी है उसकी जंता को कि जो भी उनकी समस्चा है या तो एक अफ़ते में पंकश सिंग जी उसका निस्तारन कर देंगे अन्यता वो हमारे पास आएं हम अपने इस तर से जो भी हर संबब मदद होगी वो उने प्रदान करेंगे और एक और समस्चा सामने आई